आज मैं आप सभी लोगों के लिए कच्चे पपीते का गलका बनाने जा रही हूँ, जिसे आप भी बहुत ही आसानी से बना सकते हैं। तो इसे बनाने के लिए मैंने कढ़ाई को फ्लेम पर गर्म होने के लिए रख दिया है। एक चम्मच डाला है सरसों का तेल, तड़के के लिए लिया है सौंफ और कलौंजी। पपीते को मैंने पहले ही छीलकर कट करके छोटे-छोटे टुकड़ों में धुलकर रख लिया है। आधा छोटा चम्मच नमक मैंने इसके साथ में ही डाल दिया है। और अब मैं इसे दो मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर फ्राई करूँगी। अब इसमें डालूँगी आधा ग्लास पानी। अगर आप चाहें तो इसी टाइम पर पानी डालकर इसे पाँच मिनट के लिए पका सकते हैं, पर मैंने इसमें पानी डालने के बाद दो चम्मच आमचूर पाउडर और टेस्ट के हिसाब से गुड़ एक साथ में ही डाला है। आमचूर पाउडर की जगह आप कली वाली खटाई भी डाल सकते हैं। और अब इसे मीडियम फ्लेम पर पाँच मिनट के लिए ढक दूँगी। अब पाँच मिनट के बाद मैंने कवर को हटाया है और इसे एक बार चलाऊँगी। अब इसे चलाने के बाद मैं इसे फिर से ढककर लगभग पाँच से सात मिनट के लिए रख दूँगी, ताकि गुड़ इसमें अच्छी तरह से मेल्ट हो जाए और पपीता भी पक जाए। अब कवर को हटाने के बाद आप देख सकते हैं कि पपीते का गलका कैसा बना है। मैंने इसमें एक छोटा चम्मच काश्मीरी लाल मिर्च भी डाली है, जो आपको नहीं दिखा पाई। और अगर आप चाहें तो सौंफ, कलौंजी, जीरे को भूनकर और इसका पाउडर बनाकर इसमें डाल सकते हैं। इससे इसका टेस्ट अच्छा आता है। और आधा छोटा चम्मच अरारोट में पानी मिक्स करके इसमें डालने से ये थोड़ा देखने में थिक लगता है। तो आप सभी लोगों के लिए कच्चे पपीते का गलका बनकर तैयार है। आप इसे अपनी मनपसंद चीज़ों के साथ में खा सकते हैं। ये पपीता पेट के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। आप भी इस रेसिपी को एक बार इस तरह से बनाकर ज़रूर ट्राई करें।
तो आप सभी लोगों के लिए कच्चे पपीते का गलका बनकर तैयार है। और अगर आप सभी लोगों को मेरी वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, कमेंट करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें।